हेलो my dear friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel Indian vlog and recipe में। तो आज मैं सहजन की फली के और इसके प्लांट के फ़ायदे और इसकी सब्ज़ी लेके आई हूँ आपके लिए। तो इस सहजन की फली में बहुत सारे प्रोटीन विटामिन्स होते हैं, जिसमें से प्रमुख है पोटेशियम और आयरन और प्रोटीन। तो इनकी भरपूर मात्रा पाई जाती है इनमें और इस प्लांट की जो है ना ऊपर सिरे से तो लेके जड़ तक के ये प्लांट बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसकी पत्तियों का भी बहुत अच्छा यूज़ है। तो चलिए इस फ़ायदेमंद प्लांट के जो फल है, सहजन की फलियाँ, इसकी सब्ज़ी कैसे बनती है ये देख लेते हैं। और ये हेल्दी के साथ बहुत टेस्टी सब्ज़ी है, तो आप देखिएगा ज़रूर। और जो न्यू है मेरे चैनल पे वो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसकी सब्ज़ी कैसे बनती है। तो यहाँ पे सारी फलियों के टुकड़े करके मैंने इनके छिलके उतार लिए हैं चाकू की हेल्प से और थोड़ा सा ऑयल गर्म करने रखा है। और देखिए ये ले लिया है चना दाल, दालिया, रोस्टेड चना दाल है ये। और अदरक लिया है और एक प्याज चॉप कर लिया है, आठ दस लहसुन की कलियाँ हैं और दो टमाटो हैं। तो इन्हें हम इस थोड़े से तेल में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए प्याज ऐड कर दिया मैंने। मैंने अलसी का तेल यूज़ किया है, आप जो तेल खाने में यूज़ करते हैं वो कीजिए। और देखिए दालिया और अदरक, लहसुन सारी चीज़ें मैंने इसमें ऐड कर दी है और बस इन्हें थोड़ा सा हमें फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा खसखस ऐड किया, मैं खसखस दिखाना भूल गई थी आपको स्टार्टिंग में। खसखस से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तरी में और बहुत ही फ़ायदेमंद है खसखस हमारे लिए। अब देखिए टमाटो जो चॉप करके रखे हुए थे, मैंने दो टमाटो लिए थे, इन्हें भी डाल दिया, इन्हें भी थोड़ा होने देंगे ऑयल में। यहाँ हमारे प्याज अच्छे से सीख गए हैं, ट्रांसपेरेंट हो गए हैं और टमाटो भी। तो इन्हें ठंडा करके हम मिक्सी के जार में पीस लेंगे। और सेम उसी कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है और यहाँ पेस्ट बना लिया है इन मसालों का। और थोड़ा हींग लेंगे सबसे पहले, एक पिंच मैंने हींग डाला है, जीरा डाल दिया और अब ये जो पेस्ट बना के रखा है इसे डाल देंगे। ये पूरा पेस्ट मैं ऐड कर दूंगी। तो देखिए पूरा पेस्ट मैंने ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मसाले जब तक तेल ना छोड़ दे तब तक हमें इन्हें भूनना है। अब यहाँ नमक लिया है और ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च है, ये ली है मैंने चम्मच भर के, वो तीखी नहीं है। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और गुड़ लिया हुआ है मैंने। गुड़ से बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि कुछ कुछ ये जो फलियाँ है ना सहजन की थोड़ी कसेली होती है तो अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। देखिए गरम मसाला डाला, गुड़ डाला, गुड़ ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें चाहे तो ना डालें, हमें अच्छी लगती है खट्टी मीठी सी सब्जी।
और कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। इसमें जो डाला है मैंने, तीखी सब्ज़ी बिल्कुल नहीं बनेगी। तो देखिए, बहुत अच्छे से हम इन सारे मसालों को, सूखे मसालों को भी भून लेते हैं। इधर सहजन की फलियों को हमने धो लिया है अच्छे से। मिक्सी के जार को धो के थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है मैंने। और बस दो मिनट इसे और पकाना है और फिर हम फलियाँ ऐड कर देंगे इसमें। तो ये सारी फलियाँ मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए, सारी फलियाँ इसमें ऐड कर दी है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसे ढककर हम पाँच मिनट तक रहने देंगे और इसे कम आंच पे रखना है ताकि हमारी फलियाँ सारा मसाला एब्जॉर्ब कर ले और अच्छा टेस्ट दे। फिर मैं खोल के देखती हूँ इसे। तो देखिए कुछ इस तरीके से है। ऐसे बीच बीच में पाँच मिनट तक थोड़ा इसे चलाते रहना है। अब यहाँ सब्जियों ने मसाला एब्जॉर्ब कर लिया है। सब्जियों मीन्स फलियों ने। तो मैं यहाँ पे पानी ऐड कर दे रही हूँ। तरी आपको ज़्यादा चाहिए, कम चाहिए उस अकॉर्डिंग रखिएगा आप। तो ये सब्ज़ी तो हमें तरी वाली ही अच्छी लगती है और इन फलियों को हम लोग ऐसे चूस के खाते हैं दांतों की हेल्प से। तो देखिए थोड़ा और पानी ऐड कर दिया है मैंने। और सब्ज़ी का कलर तो आपको रेड रेड दिख रहा होगा, लेकिन खाने में बिल्कुल तीखी नहीं थी क्योंकि हम लोग भी तीखा नहीं खाते हैं। और सब्ज़ी का अच्छा कलर लाने का सीक्रेट ये है कि टमाटो आप अच्छे लाल पके हुए लीजिए। देखिए यहाँ पे मैं दबा के देख रही हूँ तो अभी पकी नहीं है। मैं फिर से इसको ढक के कम आंच पे रख दूँगी, फिर खोल के देखती हूँ थोड़ी देर बाद। फिर देखेंगे हम कि हमारी फलियाँ पकी है क्या। तो देखिए अब फलियाँ अच्छे से पक गई है तो हमारी सब्ज़ी रेडी है। तो हाँ, मैं कह रही थी कि इसका सीक्रेट है टमाटो लाल लीजिए और मसाले को खूब अच्छे से भूनिए और वो वाली मिर्ची लीजिए जो तीखी कम होती है। मैं घर में ही मिर्ची पाउडर पिसाती हूँ और कम तीखी मिर्च का मिर्च पाउडर पिसवाती हूँ। तो देखिए सब्ज़ी बन गई थी, हमने यहाँ पे हरे धनिया से गार्निशिंग कर दी है। तो हमारी सब्ज़ी रेडी है सर्व करने के लिए। Thanks for watching.